नमस्कार, मैं कुंवर अरुण सिंह परिहार नागौद किला से। आशा करता हूँ इस कोरोना काल में आप सभी लोग अपना ध्यान दे रहे होंगे, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। आज मैं राजा मिहिर भोज जी के बारे में बात करना चाहूँगा। नागौद राज परिवार, महाराज नाग्य भट्ट, सम्राट मिहिर भोज जी का डायरेक्ट वंशज है और हम लोग क्षत्रिय हैं, राजपूत हैं। और मुझे बहुत गर्व महसूस होता है कि मैं राजा मिहिर भोज जी, राजा नाग्य भट्ट जी का वंशज हूँ। नागौद परिहारों का, प्रतिहारों का इतिहास करीबन एक हज़ार साल पुराना है। महाराज सम्राट नाग्य भट्ट से लेके सन 730 से लेके वर्तमान नागौद राज परिवार। आज मुझे बहुत खुशी भी होती है जब उनके नाम की प्रतिमाएँ का स्थापना की जाती है सम्राट मिहिर भोज जी के, और उनके नाम का स्थाप, उनके नाम का संस्थान की स्थापना की जाती है। कहीं ना कहीं मुझे बहुत दुख भी पहुँचता है जब उनका जाति परिवर्तन किया जाता है। उनका जाति परिवर्तन करना, उनका जाति परिवर्तन किया जाना मतलब हमारे एक हज़ार साल पुराना इतिहास से छेड़छाड़ होना, उनका जाति परिवर्तन करना मतलब हमारा जाति परिवर्तन करना, जो कि बहुत गलत है और ऐसा नहीं होना चाहिए। आज सम्राट मिहिर भोज जी की गाथाएँ सभी लोगों के हृदय में हैं। किस तरीके से उनने सबकी रक्षा करी, किस तरीके से वीर इतिहास लिखा, जिसको आज हम लोग गर्व गर्व से कह सकते हैं कि सम्राट मिहिर भोज, क्षत्रिय सम्राट मिहिर भोज जी की गाथाएँ, उनकी वीर गाथाएँ हम लोग आगे वाली आने वाली पीढ़ी को बता सकते हैं। अंत में बस मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि मेरा किसी भी समुदाय से कोई सा भी भेदभाव नहीं है। जब हमारे पूर्वजों ने भेदभाव नहीं करा तो हम कौन होते हैं भेदभाव करने वाले। लेकिन उनका जाति परिवर्तन करना मतलब हमारे वीर इतिहास से छेड़छाड़ करना, जो कि सही नहीं है।
और उनका इतिहास से, उनकी हमारे वीर इतिहास से छेड़छाड़ होना मतलब हमारा इतिहास से छेड़छाड़ होना। आज हमको जिस चीज़ का गर्व है, आज हमारे इतिहास का गर्व है, आज हम लोगों का एक हज़ार साल पुराना इतिहास है, उस इतिहास से छेड़छाड़ ना की जाए। मैं आशा करता हूँ कि आप सभी लोग इस विषय पे ध्यान दें। बहुत बहुत धन्यवाद।